नमस्कार दोस्तों मेरे नाम जय कुमार है और आज इस वीडियो के माद्यम से मैं आप सभी लोगों को बताऊंगा कि जूस की दुकान खोल कर हम लोग जूस का बिजनिस किस तरह से कर सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं इन दिनों स्वास्थे को लेकर हर जगा लोग जागरुकता दिखा रहे हैं हाला कि वक्त के साथ एवं भारतिय परिस्ति को देखते हुए लोगों का स्वास्थे के प्रती जागरुक होना अनिवारिय भी है स्वास्ते तभी बहतर रहता है जब हम एनरजी देने वाली चीजों का सेवन करते हैं जैसे कि फलो का जूस मौसम के अनुसार विभिन तरह के फल आते हैं लोग उसी के अनुसार जूस भी पीते हैं यदि आप ऐसे में कोई छोटा बिजनिस शुरू करने की तलाश में हैं तो जूस की दुकान खोलने पर आप अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं यह बिजनिस आप कैसे खोल सकते हो और इसमें क्या क्या चीजों की आवश्यक्ता होगी यह सब कुछ आज हम इस वीडियो के माद्यम से आपको बताइंगे दोस्तो जूस तरा तरा के फलो से बनाये जाते हैं लेकिन आपको बता दें की जरूरी नहीं है की जूस फलो के ही बनते हैं बलकि सबजियों के भी जूस बनते हैं जो कि हमारे शरीरी के लिए काफी फाइदे मंद होते हैं जब आप एक शौप खौल कर ये सभी तरह की जूस लोगों को उपलब्द कराइंगे तो इसके बदले में वे आपको पैसे देंगे हाला कि इसमें आपको अपने ग्रह की पसंद का ख्याल रखना आवशक होगा क्योंकि इसी पर आपके बिजनिस का लाव एवम हानी निर्भर करेगी दोस्तों जूस की दुकान शुरू करने के लिए आपको एक प्लानिंग की ज़रूरत पड़ेगी जिसके अनुसार आप काम करके अपने बिजनिस में आगे बढ़ सकते हैं प्लानिंग में आपको यह निश्चे करना होगा कि आप अपनी दुकान किस शेत्र में खोलेंगे जूस निकालने वाले मशीन कहां से लेंगे और पूंजी की विवस्था एवं ग्राहों तक कैसे पहुँचेंगे इसके बाद आप बहुत आसानी से इस बिजनिस को शुरू कर पाएंगे दोस्तो जूस की दुकान खोलने के लिए आपको एक ऐसी जगा को चुनाव करना होगा जो की बाजार, अस्पताल, जिम, स्कूल या कॉलिज के बाहर आसपास में ही हो क्योंकि वहां आपको ग्राहक बहुत मिल जाएंगे दोस्तो जूस की दुकान खोलने में वैसे तो आपको किसी भी कर्मचारी की आवशक्ता नहीं है लेकिन आपको अपने हेलपर के रूप में कम से कम एक से दो लोगों को रखना पड़ेगा क्योंकि इस से आपको काफी मदद मिलेगी दोस्तो जूस की दुकान खोलने के लिए आपको कुछ चीजों के आवशक्ता होगी सबसे पहले तो फलो एमम सबजियों के आवशक्ता होगी जो की एक दम ताजी होनी चाहिए इसके अलावा बर्फ होना चाहिए क्योंकि गर्मियों के दिनों में लोग जूस में बर्फ डालकर ठंडा ठंडा जूस पीना जादा पसंद करते हैं दोस्तों जूस ड्राइफ रूट्स के भी बनते हैं इसलिए आप इसे भी अपनी दुकान में ज़रूर रखें आपको बता दें कि विभिन फलो के जूस में कई लोग उपर से ड्राइफ रूट्स डालकर पीना भी पसंद करते हैं आपने यहे तो समझ ही लिया है कि आपको जूस की दुकान खोलने में किन किन कच्चे माल के आवशकता होगी अब आपको यहे बताते हैं कि आपको इसके अलावा और क्या चाहिए होगा तो आपको बता दें कि आपको कुछ जरूरी मशीनिरी एवम बरतनों की आवशकता होगी इसमें कुल तीन तरह की जूसर मशीन आती है आपको वह तीनों चाहिए होंगी आपको एक फ्रिज भी रखना होगा क्यूंकि आपको अपने फलो एवम सबजीों को स्टोक करना है तो यह बेहद आवशक है इसके अलावा कुछ टूल्स जैसे की चाकू, चौपिंग, बोर्ड, फल काटने वाले कटर और छोटे बड़े साइस के ग्लास, कटोरा, चमच इन सबी चीजों की आवशकता आपको होगी आपको इस बिजनिस की शुरुआत करने में कुछ रजिस्ट्रेशन एवम लाइसेंस के लिए आवधन करना होगा दोस्तो आपको F.S.S.A.I. लाइसेंस के लिए अपलाई करना होगा यह लाइसेंस खाद्य सामगरी से संबंदिद लाइसेंस है इसलिए आपको अपनी गुडवत्ता को जाच कराकर F.S.S.A.I. रजिस्ट्रेशन कराने की आवशकता होगी और इस आवशक लाइसेंस को प्राप्त करना होगा दोस्तो आपको अपने बिजनिस के लिए जी एस्टी रजिस्ट्रेशन कराना भी आवशक है साथ ही साथ दोस्तो आपको अपने बिजनिस के लिए ट्रेड लाइसेंस लेना भी बेहत जरूरी है इसलिए आपको यह लाइसेंस भी प्राप्त करना होगा दोस्तो जूस की दुकान खोलने के लिए आपको जादा लागत के आवशकता नहीं पड़ेगी इसे आप लगबग 50,000 रुपे में शुरू कर सकते हैं लेकिन यदि आपको इसमें मशीनिरी एवं फ्रिज भी लेना है तो इसके लिए आपको एक लाग रुपे तक का भी निवेश करना पड़ सकता है यदि आपके पास इतने पैसे नहीं है तो आप मुद्रा लोन के लिए आवेदन दे कर यह प्राप्ट कर सकते हैं क्योंकि इतने पैसे आपको आसानी से मिल जाएंगे दोस्तो जूस की दुकान में जब आप एक गलास जूस बेशते हैं तो इसमें आपको कम से कम 40-50 रुपे मिलते हैं और आप प्रती गलास कम से कम 20-30 रुपे तक कमा लेते हैं यानि महीने का आप इस बिजनिस से कम से कम 50-50 रुपे से लेके 60-60 रुपे तक बहुत ही आराम से कमा लोगे दोस्तों अगर आप ताजे फलो एवं सबजियों का जूस अपने ग्रहकों को नहीं प्रदान करोगे तो आपको इस से नुक्सान हो सकता है इसलिए आपको यह सब चीजों का ध्यान रखते हुए ताजे फलो एवं सबजियों का ही उप्योग करना होगा तो दोस्तों ये है था जूस की दुकान खूलने का आसान तरीका इस तरीके को अपना कर आप इस बिजनिस से बहतरीन कमाई कर सकते हो तो दोस्तों अगर मेरे दुआरा दी गई है जानकरी आपको समझ में आई हो और अच्छी लगी हो ये वीडियो तो इसको लाइक करना, शेर करना, कमेंट करना, कमेंट करके जो पूछने आप पूछ सकते हो जिसका रेपलाई आपको मैं एक ले चोबस घंटे में दे दूँगा ऐसी बिजनिस से जोड़ी और भी वीडियो पाने के लिए चैनल को जोरो सब्सक्राइब करें साथ में बेल आइकन को भी प्रस करें ताकि डायक नोटिफिकेशन आपको मिले और आप मेरी वीडियो सबसे पहले देख पाएं तो इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद